क्या दोस्तों आपके बाल भी सूखे रहते हैं, बेजान रहते हैं, आपके बाल भी टूटते हैं? क्या आपके बाल उम्र से पहले सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं? तो मात्र दोस्तों ये घर में रखी हुई कुछ चीज़ों का इस्तेमाल कर लीजिए, आपको इन सभी चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा। यह कोई भी चीज़ दोस्तों केमिकल की नहीं है, मार्केट से भी हम किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ घर में रखी हुई, आपके किचन में रखी हुई बस ये 3 से 4 सामग्री हम यूज़ करेंगे, जिससे कि आपके बाल हमेशा खिले खिले रहेंगे, घने रहेंगे, आपके बालों में कभी भी कोई समस्या नहीं आएगी। इसका इस्तेमाल खुद मेरी वाइफ करती है रोज़ाना और मैं भी इसका इस्तेमाल करता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको आपके घर में रखी हुई जो मेथी दाना होता है उसका इस्तेमाल करना है। आपको पता ही है मेथी दाना हमारे बालों के लिए कितना उपयोगी होता है। यह हमारे बालों को नेचुरली तरीके से ग्रोथ करता है और साथ ही साथ में यह जड़ों से मजबूत भी रखता है और उन्हें काला भी रखता है। तो उसी के साथ दोस्तों एक और चीज़ है जब इसमें हम ऐड करने वाले हैं, वो है दोस्तों अलसी का बीज। ये भी हमारे घर के किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाता है और यह हमारे बालों की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है और साथ ही साथ में उन्हें शाइनिंग लाने का काम भी करता है। और एक और जो चीज़ है दोस्तों हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं आंवला। अब आंवला दोस्तों सबको पता है कि कितना नेचुरल होता है और आंवला के फ़ायदे हमारे बालों के लिए कितने गुणकारी होते हैं सबको पता है। आंवला बालों की जड़ों को मजबूत रखने के साथ साथ उन्हें बहुत तेज़ी से ग्रोथ करने में भी बहुत ही ज़्यादा सक्षम है, क्योंकि यह एकदम नेचुरल औषधि है दोस्तों। और जो चीज़ें मैंने ली है घर के किचन की वो सारी की सारी नेचुरल है, इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अब कौन सी चीज़ हमें कितनी क्वांटिटी में डालनी है चलिए वो भी जान लेते हैं। इसके लिए हमने एक लोहे की कढ़ाई ली है और उसमें ऐड कर दिया है सरसों का तेल और इसी, इसी के साथ दोस्तों हमने इसमें ऐड किया है मेथी दाना एक चम्मच और एक ही चम्मच हमने इसमें ऐड किया है अलसी का बीज। अलसी का बीज ऐड करने के बाद दोस्तों हम इसमें लगभग 15 से 10 के आसपास इसमें हम आंवला ऐड कर देंगे। अब दोस्तों इसे हमें नेचुरल तरीके से पकाना है। पहले तो हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि इन सभी के पोषक तत्व हैं वो इसके अंदर आ जाए। जैसे जैसे दोस्तों ये चीज़ें पकती जाएगी वैसे वैसे ये काली होती जाएगी और दोस्तों आप देखेंगे कि आंवला का जो साइज़ है वो भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे पोषक तत्व इस तेल के अंदर आएंगे दोस्तों वैसे वैसे आंवला की जो ग्रोथ है वो भी बढ़ती जाएगी, यह फूलता जाएगा। अब आप देख सकते हैं हमने फ्लेम को मीडियम पे रखा है और आप चाहें तो बाद में इसे अच्छे से पकने के बाद आप 2 से 3 उबाल इस तेल में हाई फ्लेम पे भी लगा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं आंवला हमारे काले पड़ चुके हैं, हमारे जो मेथी दाना है वो भी काला पड़ चुका है। और आप इस आंवला का जो साइज़ है वो भी देख सकते हैं, स्टार्टिंग में हमने डाले थे तो कितने छोटे से और अब कितने बड़े हो गए। तो अब इस तेल को हमने ठंडा करने के लिए रख दिया था और इसे अच्छे से छान लिया था ताकि इसके जो बाकी का जो कचरा है वो इसके अंदर ना आए, एकदम हमें प्योर तेल मिल जाए। तो अब आप देख सकते हैं यह काफ़ी नॉर्मल तेल नहीं रहा है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो गया है, जो कि हमारे बालों के लिए बेहद ही खास है। सरसों के तेल भी दोस्तों हमारे बालों को शाइनिंग देता है, जड़ों से मजबूत करता है। अगर आपके बाल टूट रहे हैं तो उससे भी आपको राहत दिलाएगा। पहले ही वॉश में आप लगभग इसे एक से दो हफ्ते तक लगा लीजिए, आपको रिजल्ट आपकी आंखों के सामने देखने को मिलेंगे। आप अपने उंगलियों की मदद से आप इसे अपने बालों पे लगभग 20 से 25 मिनट तक अच्छे से मसाज कर लीजिए। दोस्तों आपको हल्के हाथों से करनी है, दबाव नहीं डालना है, क्योंकि दबाव के कारण ही दोस्तों हमारे जो बालों की ग्रोथ है वो रुक जाती है और साथ ही साथ में हमारे बाल टूटने भी लगते हैं, कहीं ना कहीं यह कारण होता है। इसे अच्छे से मसाज करने के बाद दोस्तों आप इसे अपने बालों पे लगे रहने दीजिए कम से कम तीन से चार घंटे, या फिर आप रात को लगा के इसे अच्छे से मसाज करके सो जाइए और सुबह उठते ही अपना सर धो लीजिए। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपने हमारे पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। मैं चलता हूँ दोस्तों, मुझे दीजिए अलविदा। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। Bye, take care.